एक बात मैं सब में कॉमन देख रहा हूँ, पूरे हिंदुस्तान के लोग अंग्रेजी बोलना चाहते हैं, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है, ऐसा कोई स्टुडेंट्स नहीं है, चाहे वो पढ़ता हो, चाहे वो नहीं पढ़ता हो, ऐसा कोई नहीं है, जो अंग्रेजी बोलने की और धिरे धिरे आउटपुट निकलना सुरू हो जाएगा जैसा मैं करता हूँ मेरे साथ आपको नकल करना इमिटेट करना है जब नकल करना सुरू करोगे अंग्रेजी आसान हो जाएगा जैसे मैं पूछ रहा हूँ तुम कितना पानी पीते हो तुम कितना फल खाते हो तुम क अगर यह बोलना हो और how much और how many का प्रयोग नहीं आता है तो कैसे अगरी जी बोल पाओगे आप तो आपके लिए एक एक सब चुन कर ला रहा हूं इत का प्रयोग, देयर का प्रयोग, how much का, how many का ता कि आपको बोलने में, लिखने में, common errors में कहीं भी English की कोई चोटी समस्या भी आपसे ना हो पाए तो त्यार हैं आप सब, चलिए फटाफट, बिल्कूल बैट जाना है आप से क्लासून की तरह और पढ़ने का फिल करना है मेरे साथ देखिए बहुत ही कौन बड़ लिखा आपने, यहां पर दिखने का प्रयास करेंगे जैसा कि मैंने लिखा यहां पर वर्ड है how much, ध्यान दीजेगा, यहां पर वर्ड क्या लिखा आपने, how many और how much यहां पर एक सब सिखेगा मेरे साथ, क्या करेंगे, अब यहां वर्ड है how much और how many, क्या लिखा, how many और यहां लिख दीजेगा, how much how much और how many, अब अंदर क्या है, तो ध्यान देना, many जो एक ऐसा वर्ड है, many एक ऐसा वर्ड है, जो सिर्फ और सिर्फ काउंटेबल के लिए आता है, मेरा कुछ बात ध्यान रिखेगा, many एक ऐसा वर्ड है, जो सिर्फ और सिर्फ काउंटेबल के साथ आता है काउंटेबल क्या हो गया सर तो काउंटेबल गिंती करने बाला जिसको तुम गिन सकते हो ना उसके साथ how many का प्रेव करना जिसको तुम गिन सकते हो जैसे कितने अंदे कितने फ़ल जो चीज गिन सकते हो कितना, तो counting में जो होगा वहां how many का प्रेव करना और countable में होना चाहिए क्या प्लूरल होना चाहिए यानि how many boys नहीं how many boys जब खुद कलपना करो कि how many boys होगा तो इन सब के साथ जो वर्व लएगा न वह भी लएगा प्लूरल ये बाद तो आपके दिमाग में चला गया होगा अच्छी बाद सब प्रैक्टिस कर भाओंगो चिंता ने करो how much ये जो much word है न याद कर लो अभी ही प्रैक्टिस अभी कराओंगो एक सगन के अंदर चिंता ने करना है ये जो much है न ये much का प्रियोग करते है uncountable जिसको हम गिन नहीं सकते हैं कितना पानी कितना दूद कितना मिल्क वो uncountable है तो uncountable के लिए हम क्या प्रियोग करते हैं भाई तो uncountable के लिए प्रेयोग करते हैं मच का, तो मच आजी बन होगा singular, आजी बन होगा singular, कभी प्लिवल नहीं होगा तो इसके साथ भर भी क्या लेगा singular, बोलो आसान लगा अब practice करो मेरे साथ अब लग जाओ देखो, क्या लिखा, how how often how often, बोलो मेरे साथ how often, कितनी बार कितनी दफा, often frequency को सो करता है, how often often नहीं पढ़ना, कितनी दफा कितनी बार, बस याद करो practice अभी हो, अभी हो practice, आपी बताओ आप सबने admission लिया है, लिया admission sir, admission कैसे होता है admission हो तो लाल बटन दबाने से, लाल बटन दबा दिया कहां है बटन sir, अरे उपर जहां वीडियो देख रहे हो ना, नीचे सब्सक्राइब लिखा होगा ना, उसी को admission कहते है आपके admission हो गया, यह जो likes बटन है ना, likes दबा दिया आपको होगा presence sir, attendance लगया मेरे classroom की तरह बैठो attendance लगा के admission लेके और share क्या होता है sir, share का मतलब आप ही प्रहो और दोस्तों को ही प्रहो, share करके प्रहाईए ताकि पूरा आप जगोगे, हिंदुस्तान जगेगा, मज़ा तभी है अब क्या कहा, how long कितनी देर कब तक how long कब तक ठहरोगे कितनी देर रुकोगे, how far कहां तक, कितनी दूर जाओगे, अब ये word up फटाफट, skill shot ले लो, इसको याद करो संटेन से पिर होते हैं, और how और how much को हम जानने का प्रयास करते हैं आप से कोई पूछे, आप कैसे हैं how का पहले देखो प्रयोग क्या है तो आप ये तो बना दोगे, आप कैसे how are you होगा सर, बहुत सुंदर इतना तो जान आप के पास हैं, how are you सर, तो how are you, आप सब कैसे हो, how are you are you, okay, बहुत सुंदर आगे देखते हैं, तुम्हारे पिता कैसे हैं कैसे, अभी मैं सिर्फ how ले रहा हूँ अभी how many, how much आएगा, बेट, इंतजार करो, सब आएगा तुम्हारे पिता कैसे हैं, तुम्हारे पिता कैसे हैं, how is your father, हर संटेंस, day to day बोलना है, तुम्हारे पिता जी कैसे हैं, how is your father, तुम्हारे माता जी कैसी है, how is your मदर तुम्हारी बहन कैसी है हॉई जोर सिष्टर तुम्हारा भाई कैसा है हॉई जोर ब्रदर आगे बढ़ते जिली से यहां देखें वह मेरे बारे में कैसे जानती है वह मेरे बारे में कैसे जानती है हाउ ड़स इनो अबाउट मी वह तुम्हारे बारे में कह जानती, how does he know about you, वह उसके बारे में कह जानती, how does he know about him, यह इसका मतलब है न, को वह मेरे बारे में कह जानती, how does he know, how does he know, how does he know, how does he know, how does he know about, how does he know about me, करो, him करो, her करो, them करो, जो मन करता है, राइट, बहुत और यह आगे देखो, वह देखने में क तो देखने में कैसी लगती है, how does she look like, how does she look like, पहले भी दिया था look like, तो how does she look like, यहाँ पर संदिध्या सिंपल सिंपल, जो आपको आता होगा, वहा कितनी खुबसुरत है, how beautiful she is, यहाँ ब्यूटिफुल सिज, वहा कितनी खुबसुरत है, how beautiful she is, अब यहाँ तक समझ में लोग को आगया, अब कहने का मतलब है, कि how क्या है, वो जानने का प्रयास करिये, तो how कितना, कितनी, कितने का सेंस होता है, तो how के साथ, अगर यहाँ पे many जोड़ दिया जाए, क्या जोड़ दिया जाए, many, जैसा कि पहाया आपने how many, तो how many क्या है भाई, तो how many क्या है भाई, त अभी तक लाइक नहीं किया नहीं तो करो जल्दी, सब्सक्राइब नहीं किया तो करके आगे बहो, क्योंकि आप सब को डेली आ रहा हूं, डेली रात को 9 बजे और सुबा 7 बजे, आपको वीडियो मिस नहीं करना है, कम्प्लीट क्लास करना है, अगर अंगरी सिखना चाहते हो मैं एक बच्चे का कमेंट पढ़ता हूं, आपको कमेंट करते रहना है, जितना बेशियों, जहां भी डाउट हो, कमेंट करो, बात करना चाहते हो न, तो मैं आप से बात करूँगा, आप वाटसप जो नमबर दिया, जो नमबर चल रहा है, वाटसप नमबर है, अपना इनसर आपके साथ जुड़े हैं, सिखाने के लिए प्रहानिकल नहीं, सिखानिकल दिमाग में सिधा डाल दूँगा, यहां देखो countable के साथ प्रयोग की जाता है, how many के बाद, plural noun का प्रयोग जाता है, क्या कहा, how many के बाद, plural noun क्या का, देखो, plural noun, यानि how many boys, how many pains, how many eggs, आएक इसके बाद नाउन का प्रयोग अबस्य होगा और वर्व लगेगा प्लूरल इसके साथ जो वर्व होगा ना वह भी लएगा प्लूरल यह हमने स्टाटिंग में बताया था अब ज़ा करते हैं प्रैक्टिस आप कितने अंडे एक दिन में खा सकते हैं मेरे साथ दुराना है कित आपको 10 अगर सिखना चाहते हो ना तो अपने दिल पर हात रखो कि सर इतना करा रहे हैं क्या सिख जाओंगा 100 परसंट गरेंटी लेता हूं हर दिन अगर रात को 9 बज़े आतो है मेरे साथ तो गरेंटीड है आप क्लास 6 में पढ़ते हो तो या क्लास 10 में हो तो आप किसी भ हो मेनी के बात एक है कि एक से एक से शैना अभ कैन तो चलो मौडल से कोई बात निहां कितनी बहराश है जानती है पाव मैन लैंगवेजेज हाल मेनी लैंगवेज़ज गरेजे दज सिफ्चन थे ले सीषग जाने लोग या साथ ड़ या सबनी दिन होते हैं हाव म मेनी बिर आर देरी नवीग, how many days आर देरी नवीग, तो how many के साथ, यहां पे days का day का प्रेव नहीं करेंगे, how many days are there नवीग, ठीक है, यहां तक का हम ने किया, इसको दुराना है, how many eggs, how many eggs, ठीक है, दुराते रहना है, तो आपके रहोगा, अब इसके साथ है कि how much, परेव प्रेव कहां करते हैं, तो इसका भी हिंदी होता है, कितना, कितने, कितने, लेकिन, अभी जश्ट कहा था, दो मिन पहले, कि how much एक uncountable noun के साथ प्रेव कियाता है, यहां हो मच कैसा है, uncountable noun के साथ, ठीक है, how much के बाद, singular noun का प्रेव कियाता है, how much water, waters नहीं, जब किसी की कीमत बतानी हो, तो इसके बाद noun का प्रेव नहीं भी हो सकता है, कीमत बतानी हो, किसी का 10 रुपया है, 5 रुपया है, तो noun नहीं भी आ सकता है इसको विजहान रखना, अब इसके साथ example मेरे साथ दुराना, उसे कितने पैसे की जरुवत है, उसे कितने पैसे, अब पैसा वर्ड क्या है भाई, तो money वर्ड जो है वो uncountable है, तो यहां क्या बोलेंगे, how much money does she need, भोलो मेरे साथ, how much money does she need, how much money does she need, गिलास में कितना पानी है, how much water is there in a glass, how much water is there in the glass, how much water is there in the glass, ठीक है, इसके कीमत कितनी है, अब देखो, how much does it cost, अब यहां पर noun नहीं आया, तो how much does it cost, इसकी कितनी कीमत है, तो how much does it cost, तो it किस के लिए है, इसकी के लिए है, तो how much does it cost, तुम्हारे पिता जी कितना कमाते हैं How much does your father earn? How much does your father earn? तुम्हें दोड़ा रहा हो ना? How much does your father earn? कुल मिला करके आपको ध्यान करेक रखना है वो समझेज़े कुल मिला कर आपको ध्यान एह रखना है सबसे पहला कॉंसेप्ट कि आपको ध्यान ये देना है कि how much हो या how many हो दो बात मेरा ध्यान रखेगा हमने यहाँ पर क्या लिखा how many ध्यान दीजेगा बेटा और यहाँ पर क्या लिखा how much यह ध्यान एक लाइन देना लिखना कि how many अगर हो how many अगर हो तो वहाँ पे noun जो होता है यह plural होता है और जो verb होता है वह भी plural होता है यह एक लाइन धान रखना है और जो how much है इसके बाद जो noun होता है noun वो होता है singular और plus जो verb होता है वह भी होता है singular यानि कि how many eggs can you eat, how many eggs, how many boys are there, how much water do you drink, how much water, कितना पानी, तो यह दोनों का हिंदी होता है कितना, अब कितना पानी है, तो how much का प्रयों करना, कितने लोग हैं, तो how many का प्रयों करना, I hope आपको समझ में आ रहा होगा, कितने लोग, कितने अंदे, कितना कलम चाहिए, तो कितना कलम, तो क्या हो गया, countable और plural, तो how many pains, है न, यहाँ पे how much water, how much milk, अब यह दोनों का प्रयोग करके न, आप कम से कम न, पाँच इससे और पाँच इससे आपका ही टास्क रहा, five sentence, आपको बना कर कहा करना है, इसी में नीचे comment करना है, यानि comment करोगे, तो मैं आपका comment पढ़ूँगा, और पढ़ करके फिर मैं आपको जवाब दूँगा, और एक एक comment मैं पढ़ता हूँ, हर बच्चों का दिखता हूँ, आप क्या comment करते हो, right, कल मिलते हैं आपसे फिर ठीक नो बजे, आपके साथ, आपके लिए, पढ़ते रहना, बस पीछे मत हटना, मत सिखा करके छोड़ूँगा आपको, ठीक है, थैंक यू बेर मच, शच सिर्या प्राणी nghiेण करते हैं,बस दोड़ मत हूँ, कि अर्प